Hello dear students, I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो लास्ट लेक्चर में हम लोग रिएक्शंस ऑफ एमिनो एसिड के ऊपर डिस्कस कर रहे थे, तो उसी को कंटिन्यू रखेंगे इस लेक्चर में भी। तो जैसा कि मैं ऑलरेडी आपको बार बार बता चुका हूँ कि एमिनो एसिड का स्ट्रक्चर कैसे ड्रॉ करते हैं, तो सेंटर में कार्बन होता है और चार ग्रुप जो है वो सिंगली बॉन्डेड अटैच होता है। एक सी डब्ल्यू एच हो जाता है, दूसरा एन एच टू हो जाता है, तीसरा एच हो जाता है और चौथा जो है अननोन ग्रुप आर के फॉर्म में होता है। एक और बात मैंने इसमें इंक्लूड किया था प्रीवियस लेक्चर में, वो क्या, जब भी कोई भी रिएजेंट जो अटैक करता है किसके किसके ऊपर, एमिनो एसिड के ऊपर, मतलब रिएक्शन करता है, ठीक है, तो वहाँ पर क्या होता है, ये दोनों ग्रुप बिल्कुल ही भी पार्टिसिपेट नहीं करता, एज इट इज़ प्रोडक्ट में बना रहेगा। ये हंड्रेड परसेंट बात जो है कन्फर्म है। तो इसमें क्या होता है, कोई भी रिएक्शन जब करेगा तो या तो कोई भी अटैकिंग रिएजेंट इस ग्रुप के साथ रिएक्शन पार्टिसिपेट करेगा या फिर इस ग्रुप के साथ, ठीक है, इतना बात क्लियर। तो चलिए आज के लेक्चर का जो है हम लोग सबसे पहला जो है वो रिएजेंट लेने जा रहे हैं। तो सबसे पहला जो रिएजेंट है that is our lithium aluminium hydride. देखिए इसके ऊपर ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ, आप लोग चाहो तो देख सकते हो, सर्च बार में टाइप कर लेना lithium aluminium hydride by manual chemistry, ठीक है। तो अब वहाँ पे मैंने बता रखा है कि लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड जो अपने आप में क्या है, ये एक reducing agent है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, बहुत प्यार से जो है वो एमिनो एसिड का स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं। तो इधर एच हो जाएगा, इधर आर हो जाएगा, इधर सी डबल ओ एच हो जाएगा और इधर एन एच टू हो जाएगा। और हमें पक्के वाला पता है कि कोई भी जो है अटैकिंग रिएजेंट होगा, या तो वो एमिनो एसिड के C double O H group पे अटैक करेगा या फिर एन एच टू ग्रुप पे। तो अब हमें यही चेक करना है कि किस पे अटैक करेगा। लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड क्या है, ये reducing agent है, इतना पता, मतलब रिडक्शन करेगा। अब हम लोग ए, मतलब स्कूल टाइम से पढ़ते आ रहे हैं, रिडक्शन में क्या होता है, ऑक्सीजन के टर्म में अगर बोले तो ऑक्सीजन भैया हट जाता है और हाइड्रोजन के टर्म में बोले तो हाइड्रोजन ऐड हो जाता है। तो यहाँ पे आप खुद देखो एन एच टू में कोई भी ऑक्सीजन नहीं है तो हटाएंगे क्या, तो फिर जब हटाएंगे नहीं तो ऐड करने का क्या मतलब। तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे देखते हैं भैया और एन एच टू में क्यों इतना मरे जा रहे हैं, यहाँ पे सी डबल ओ एच में तो दो ऑक्सीजन ग्रुप है, तो इसमें से बेसिकली यहीं से काम बन जाएगा। तो एन एच टू भी इस रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करेगा, तो कौन सा ग्रुप करेगा, सिर्फ और सिर्फ सी डबल ओ एच करेगा। तो अब क्या हो जाता है ना कि ये ग्रुप को थोड़ा सा एलेबोरेट कर देता हूँ मैं यहाँ पे। तो ये ये ग्रुप कुछ इस तरीके से, एक ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्डेड है, दूसरा ओ एच है और चौथा जो बॉन्ड ये इस कार्बन के साथ बना रहा है। तो यहाँ पे बेसिकली क्या होगा ना कि ये जो है ना ऑक्सीजन को हटाना है और उसी की जगह पे हाइड्रोजन को ऐड करना है, तो यही रिडक्शन होगा। और क्योंकि reducing agent है तो रिडक्शन बहुत अच्छे से कराएगा। तो ये क्लियर हो रहा है आपको पॉइंट, तो आई होप क्लियर हो रहा होगा। यहाँ से क्या हो जाएगा, कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन जो ये ब्रेक करके हट जाएगा। जैसे ही ब्रेक करके हटेगा तो भैया इस कार्बन का दो वैलेंसी फ्री हो जाएगा। अब इसको जो है चार चार बॉन्ड तो बनाना है, तो अब दो ही बॉन्ड है तो दो और बॉन्ड चाहिए। तो अब क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन क्या कार्बन के साथ सिंगल बॉन्ड बनाता है या फिर डबल बॉन्ड, सिंगल बॉन्ड बनाता है तो उसके लिए दो हाइड्रोजन हमें रखना पड़ेगा। डबल बॉन्ड बनाता ऑक्सीजन की तरह तो एक ही हाइड्रोजन से काम चल जाता है, लेकिन वैसा तो है नहीं। तो यहाँ ये हो गया। तो अब देखिए इस ऑक्सीजन की जगह पे क्या हो गया, हाइड्रोजन आ गया, ऑक्सीजन हटा और हाइड्रोजन आया, तो सेम वही तो हो गया, रिडक्शन वाला ही तो सीन बन रहा है। तो और इसमें कुछ होगा, कुछ भी नहीं होगा। तो बहुत प्यार से अब इसका प्रोडक्ट लिख देना, एच है, आर है, यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे एन एच टू हूबहू रहेगा और यहाँ पे इस कार्बन पे ये ऑक्सीजन हट गया भैया दो, तो ये डबल बॉन्डेड था तो इसके जगह दो हाइड्रोजन अटैच हो गया, ओ एच हो गया। मतलब सिंपली आप ये कहो कि ये जो एसिडिक ग्रुप जो था ये ये रिडक्शन करके जो रिड्यूस करके जो है ये अल्कोहल बना लिया due to the presence of ये reducing agent that is lithium aluminium hydride. तो ये सिर्फ अटैक हुआ सी डबल ओ एच पे, एन एच टू पे अटैक नहीं हुआ। और ये दोनों तो भैया इस पे तो अटैक ही नहीं होगा, ये क्लियर हो गया। चलिए अब दूसरा हम लोग रिएजेंट देखते हैं। दूसरा रिएजेंट है भैया C H three B R. इसे हम लोग क्या कहते हैं, इसे हम लोग कहते हैं एल्काइलेशन, ठीक है, एल्काइलेशन। तो बहुत सिंपल है, इसको भी मैं जो बोलते जाऊंगा ना उसको ध्यान से सुनते चलना है। सबसे पहले तो आपको इसका यहाँ पे बड़े प्यार से जो क्या करना है, बड़े प्यार से आपको इसका जो है इसका यहाँ पे स्ट्रक्चर ड्रॉ कर लेना है amino acid का। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी एच थ्री और बी आर. देखिए इसमें कैसे रिएक्शन होगा, बहुत ध्यान से सुनना है। देखिए ये दोनों तो फिक्स है, रिएक्शन नहीं करेगा, या तो ये या तो ये। अब यहाँ पे देखिए ये बॉन्ड ब्रेक करेगा क्योंकि बी आर नेगेटिव अपने आप पे जो है, बी आर क्या है, हेलोजन ग्रुप का, हेलोजन ग्रुप का तो ऐसा ही ऐसे ही भाव बराबर रहता है। क्यों? क्योंकि उस पर भाई उसकी इलेक्ट्रोनिगेटिविटी वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है, तो वो सोचता है हम, हम सी एच थ्री के साथ क्यों बॉन्ड बनाए, हम भाई अकेला टूट के बी आर नेगेटिव के फॉर्म में रहे, मेरे ऊपर ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा रहे नेगेटिव चार्ज के फॉर्म में, तो ये बॉन्ड ब्रेक कर लेता है। अब बॉन्ड ब्रेक करेगा तो इस बेचारे पे क्या हो जाएगा, प्लस चार्ज आ जाएगा, ये इस पे जो है मिथाइल ग्रुप पे प्लस चार्ज आ जाएगा। अब मिथाइल ग्रुप पे प्लस चार्ज आ जाएगा तो ये इधर देखेगा कि भाई आपके, आप में से किसी भी के पास इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है क्या जिसके पास ज़्यादा हो, ताकि मैं आप, आपसे जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कुछ ले सकूं और आपके साथ मिलके बॉन्ड बना लूँ। तो अब इधर देखेगा तो इधर ये दोनों के तरफ देखेगा तो कोई फ़ायदा ही नहीं है, ये दोनों में से डिसाइड करना है। तो ये दोनों में आप देखेंगे तो इसमें क्या पता चला एन एच टू में नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन के ऊपर जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा है due to the presence of lone pair, ठीक है, क्योंकि नाइट्रोजन के पास जो है लोन पेयर, इसलिए इसके पास इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बहुत ही बल्क में है। तो ये कहेगा रुको रुको भाई मेरे पास लोन पेयर है तो मैं लोन पेयर अपना देता हूँ, बॉन्ड बनाता हूँ। जैसे ही लोन पेयर दे के खींचेगा अपनी तरफ तो यहाँ पे बेसिकली क्या होगा, मैं इन शॉर्ट बता रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये इस तरीके से है, तो यहाँ पे ये हो जाएगा कि इस पे आ जाएगा प्लस चार्ज, क्योंकि अपना लोन पेयर दे दिया और बॉन्ड किसके साथ बना लिया, ये बॉन्ड बना लिया सी एच थ्री के साथ, कुछ ऐसा सीन बन गया। इधर क्या था सीन, इधर बी आर नेगेटिव निकल चुका है। अब देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा कि एन एच पे है प्लस चार्ज, अब एन एच प्लस चार्ज ज़्यादा देर रख नहीं सकता है, ठीक है। तो अब क्या करेगा भैया, कहेगा अब, अब एक हाइड्रोजन को तो तोड़ना पड़ेगा, तो ये बॉन्ड को तोड़ देगा। अब ये बॉन्ड को जैसे ही तोड़ेगा तो इस पर था प्लस चार्ज, अब इधर आ जाएगा नेगेटिव चार्ज, तो पहले प्लस चार्ज था नाइट्रोजन पे, अब आया नेगेटिव, तो प्लस और बाद में आया माइनस, तो प्लस माइनस मिलकर हट गया, न्यूट्रल चार्ज हो गया, तो नाइट्रोजन पर से चार्ज हट जाएगा, ठीक है। और यहाँ क्या हो जाएगा, ये, ये ब्रेक करके एच प्लस हो जाएगा। बी आर नेगेटिव खोज ही रहा था कि भैया मेरे पास हद से ज़्यादा नेगेटिव चार्ज आ गया, कोई है क्या जिसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी हो तो मैं उसे दे सकता हूँ। तो एच प्लस कहेगा हाँ हाँ भाई अभी रुक जाओ, N H, N H nitrogen ने मुझे हटा दिया अपने परिवार से, तो मुझे हो गया एच प्लस, और इनके पास है इनके पास है बी आर नेगेटिव, दोनों एक दूसरे से मिलके क्या करेंगे, एच बी आर बनाएंगे। तो एच बी आर क्या हो जाएगा, बाई प्रोडक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे फाइनली प्रोडक्ट कैसे लिख सकते हैं, तो बहुत सिंपल है। देखिए भैया, ये सी एच हो गया, ये आर हो गया, अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी डबल ओ एच हो जाएगा, और ये सिंपली जो है एन एच है, और ये एन एच जो है किसके साथ अटैच हो गया, ये एन एच हो गया सी एच थ्री, यही हमारा हो गया प्रोडक्ट। बहुत सिंपल था, क्लियर। चलिए अब हम लोग तीसरा हमारा रिएजेंट देखते हैं। तीसरा हमारे साथ रिएजेंट क्या है, that is C H three C O C L. तो इसे हम लोग कहते हैं acetylation. क्या कहते हैं, acetylation. बहुत सिंपल है, ये भी हम लोग उसी तरीके से करेंगे जैसे हम लोगों ने अल्काइलेशन किया। तो यहाँ एच है, आर है, यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी डबल ओ एच हो जाएगा, सेम स्टाइल में यहाँ पे एन एच, और ये भी जो है एन एच पे ही अटैक करेगा। क्यों? क्योंकि अभी मैं आपको रीज़न क्लियर करता हूँ। देखिए ये जो सी एच थ्री है ना, इसको आप लोग स्ट्रक्चर वाइज ऐसे ड्रॉ कर लो, ये ऐसे हो गया, और इधर क्या हो जाएगा सी एल, और इधर हो जाएगा सी एच थ्री, इस तरीके से कर लो। अब यहाँ पे अटैक हो रहा है, तो फिर देखो मैंने आपको क्या बोला, हेलोजन ग्रुप का बहुत ही क्या चाहता है कि अपने ऊपर नेगेटिव चार्ज रहे तो वो तुरंत निकल जाता है। तो यहाँ से क्या हो गया, ये सी एल नेगेटिव निकल गया, जैसे पिछले केस में हम लोगों ने देखा था बी आर नेगेटिव निकल गया, जैसे ही निकलेगा तो इस कार्बन पे क्या हो जाएगा, इस कार्बन पे इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी हो जाएगा। और लास्ट में हम लोग क्या देखा था C S three B R में कि ये, ये मिथाइल ग्रुप पे गया था, लेकिन यहाँ पे क्या है, जस्ट इससे सटा हुआ ये जो है कार्बोनिल ग्रुप का जो कार्बन, इस पर हो जाएगा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, और नाइट्रोजन कहेगा भैया रुको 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 रुको, हम दे रहे हैं इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, तो ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी दे देगा, जैसे ही देगा इस पर प्लस चार्ज आ जाएगा, तो फिर क्या हो जाएगा, ये फिर से हटाएगा एच प्लस को, तो भैया यहाँ से क्या हो जाएगा, एच प्लस निकलेगा सेम स्टाइल में, और सी एल नेगेटिव तो घूम ही रहा था, कोई है क्या भाई इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, तो यहाँ से एच प्लस निकल गया और यहाँ से सी एल नेगेटिव तो निकला हुआ ही था, तो एच सी एल बना लेगा, ठीक है। अब यहाँ पे प्रोडक्ट क्या बनेगा, इधर एच हो जाएगा, इधर आर हो जाएगा, भैया इधर सी डब्ल्यू एच को टच नहीं करेगा। अब इधर क्या हो जाएगा, एन एच हो जाएगा, और यहाँ से क्या हो गया, पहले, पहले इस पर प्लस चार्ज था क्योंकि ये डोनेट करके बॉन्ड खींचा था, बाद में क्या हो गया, ये, ये बॉन्ड को ब्रेक कर लिया तो नेगेटिव चार्ज हो गया, तो प्लस और नेगेटिव चार्ज आया तो ओवरऑल इस पर कोई चार्ज नहीं है, न्यूट्रल हो गया। अब ये बेसिकली एन एच है और ये इस, इसके साथ अटैच क्या हो जाएगा, सी ओ सी एस थ्री, ये ग्रुप पूरा अटैच हो जाएगा ना, सी ओ सी एस थ्री, इस तरीके से। तो ये हमारा प्रोडक्ट हो गया। आई होप आपको समझ में आया होगा। अब देखिए एक और अब हम लोग देखते हैं यहाँ पर रिएजेंट, वो क्या है, वो है फास्फोरस पेंटाक्लोराइड। देखिए जैसे मैं आपको स्टार्टिंग में बताया लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड पे मैं वीडियो बना चुका हूँ, ठीक उसी तरीके से PCl5 पे भी मैं बना चुका हूँ, तो आप चाहो तो डिटेल में वहाँ से देख सकते हो। तो PCl5 में बेसिकली हम लोग क्या करते क्या है, तो यहाँ पे सबसे पहले अब हम लोग देखते हैं कि इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है। तो यहाँ पे सेंटर में फास्फोरस होता है, ऊपर नीचे सी एल हो जाता है और इक्वेटोरियल में तीन क्लोरीन हो जाता है, ठीक है। अब ये बेसिकली जो है ना, ये कार्बन ऑक्सीजन के बीच ही अटैक करता है, तो ये तो भाई ये दोनों तो हटा हुआ ही था, ये भी हट गया, तो ये इसी में है। अब इसमें क्या होता है, जब कार्बन ऑक्सीजन के बीच जो डबल बॉन्ड और सिंगल बॉन्ड होना, तो सबसे पहले बॉन्ड किसको प्रेफरेंस मिलता है, तो सिंगल बॉन्ड को। ये आप बहुत अच्छे से देख सकते हो उस वीडियो में जहाँ PCl5 है। तो ये बॉन्ड ब्रेक कर जाएगा, ये बॉन्ड ब्रेक करेगा तो इसका एक सी एल जो है एच सी एल के साथ लग जाएगा और दूसरा सी एल जो है इस सी ओ सी एल के साथ लग जाएगा। अब यहाँ पे बचा क्या, दो सी एल तो हट गया, तो पी सी एल थ्री है, तो P C L three जो है इस ओ के साथ आ जाएगा, तो यहाँ क्या बनेगा, P O C L three बन जाएगा, ठीक है, बहुत प्यार से। अब यहाँ पे एक और क्या हो जाएगा, यहाँ पे एच सी एल हो जाएगा, और फिर बाकी जो हमारा प्रोडक्ट क्या बनेगा, एच बनेगा, आर बनेगा, और फिर इधर सी डबल बॉन्ड ओ, और फिर इधर क्या हो जाएगा, सी डबल बॉन्ड ओ के बाद सी एल हो जाएगा, और फिर यहाँ पे हो जाएगा एन एच टू, ठीक है। अब एन एच टू आ गया, तो अब यहाँ पे हम लोग जानते हैं कि अब ये बेसिकली जो है यहाँ पे एन एच टू है, इस पर क्या लोन पेयर है, तो ये बेसिकली एच सी एल को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सकता है, तो इसलिए इसको हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से हटा के जो है एच सी एल को लिख लेते हैं। क्यों? क्योंकि एच सी एल एच प्लस टूटेगा तो एन एन बड़े आसानी से अट्रैक्ट कर लेगा, फिर सी एल नेगेटिव रहेगा, तो इसलिए इसको हम लोग इन शॉर्ट इस तरीके से लिख देते हैं। क्लियर?